भाई और भेनों, असम्मे नौर्थ इस्ट में सरकार और समाज के सामुहित प्रयासों से जैसे जैसे शांती लोट रही है, वैसे वैसे पुराने नियमों में भी बढ़लाव किया जा रहा है। लंबे समय तक आम फोर्सी स्पेशल पावर एक आप्षा नौर्थ इसके अनेक राज्यों में रहा है। लेकिन बीते आठ सालों के दोरान स्थाई शांती और बहतर कानून व्यवस्ता लागू होने के कारण हमें आप्षा को नौर्थ इसके कई ख्षेत्रों से हटा दिया है। बीते आठ सालों के दोरान नौर्थ इसके हिंसा की घटना में करीब 75 प्रतिशत की कमी आई है। यही कारण है कि पहले त्रिपुरा और फिर मेगाले से आप्षा को हटाया गया। असम में तो तीन दसक से यह लागू था। स्थीतियों में सुधार ना होने के कारण पहले की सरकारे इसको बार बार आगे बढ़ाती रही। लेकिन बीते वर्षों में हालात को ऐसे संबाला गया कि आज असम के तेज जिलों से आप्षा हटा दिया गया है। अन्य छेत्रों से भी हम तेजी से हालात सामान करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वहां से भी आप्षा को हटाया जा सके। नागा लेंड और मनिपूर में भी इत दिशा में बहुत तेजी से काम किया जा रहा है। साथियों नौर्स इसके राज्यों के भीतर के समस्यों का समान तान तो हो ही रहा है। राज्यों के बीच भी दसकों पुराने जो सीमा विवाद थे वो भी बहुत सहुवार्द के साथ हल किये जा रहे हैं। मेहमनता जी और नौर्थ इसके दूसरे मुख्मंत्रियों को भी आज विशेश बढ़ाई दूँगा कि उनके प्रयासों से नौर्थ इस अब देश की ससकता आर्थिकाई बनने की और अग्रसर है। सबका साथ सबका विकास की भावना के साथ आज सीमा से जुड़े मामलों का समादान खोजा जा रहा है। असम और मेगाले के बीच बनी सहमती दूसरे मामलों को भी प्रोच्छाहिट करेगी। इस से इस पूरे छेत्र के विकास के आकांच्छाओं को बल मिलेगा।